क्या आपको ऐसा लगता है कि आप अपने ऑफिस में, चाहे वो Corporate Life हो, चाहे वो आपकी आईटी की लाइफ हो या कोई भी ऑफिस वर्क है, जहाँ पर आपको लगता है कि आपकी परफॉर्मेंस पहले से लो हो गई है या आपको लगता है कि आपकी Mental Health इतनी डिस्टर्ब हो गई है कि आप रोज सोचते हो कि आप मुझे रिजाइन देना है, या कुछ लोग रिजाइन दे चुके हैं, तो देखिए इसका सारा का सारा जो क्रेडिट है वो इस बात पर जाता है कि अगर आप अपनी Mental Health का थोड़ा सा भी ध्यान रखते हैं तो डेफिनेटली आपके डिसीजन लेने की जो क्षमता है वो हमेशा अच्छी रहती है और आप सोच समझ के सही डिसीजन लेते हैं। नमस्कार, मेरा नाम Dr. Nazim Ali है और मैं NeuroMind TMS में फाउंडर डायरेक्टर हूँ। देखिए, ये आजकल बहुत एक कॉमन देखने को मिल रहा है कि आप ऑफिस की लाइफ मतलब स्ट्रेस, ऑफिस मतलब स्ट्रेस क्यों? ऑफिस जाके आप डेफिनेटली इस दुनिया में अगर आपको रहना है तो आप कुछ ना कुछ काम करेंगे, उसके लिए अर्निंग ज़रूरी है, आपके एक्सपेंसेस होते हैं, लाइफ को जीने के लिए आपको पैसे की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए काम करना पड़ता है। लेकिन अगर आप उस काम को करते हुए अपना लाइफस्टाइल खराब कर रहे हैं या आपकी Mental Health इफेक्ट हो रही है, तो फिर इसका मतलब या तो वो काम आपके योग्य नहीं है या फिर आप काम तो ठीक से कर रहे हैं लेकिन अपनी Mental Health को खराब होते हुए देख रहे हैं और उसको ठीक करने के लिए कोई एफर्ट नहीं लगा रहे हैं। जैसे कुछ जॉब ऐसी होती हैं, कुछ आपके वर्क ऐसे होते हैं जिसके अंदर आपको वो चीज़ करनी ही पड़ेगी। जैसे कि अगर मैं एमएनसीज की बात करता हूँ, एमएनसीज के अंदर आपकी शिफ्ट रोटेशनल होती हैं, चेंज होती हैं, फिर कभी नाइट लगती है, कभी फिर दिन में बुला लिया जाता है। कुछ जॉब्स ऐसे होते हैं जिसके अंदर आपको एवरी डे 200-250 लोगों से फ़ोन पे बात करनी होती है। तो देखिए, ये सब चीज़ें हैं, ये आपका एक जॉब प्रोफाइल है। तो मैं ये बिल्कुल नहीं बोलूँगा कि आप अपना जॉब छोड़ दो, सबके अंदर कैपेसिटी होती है सब काम करने की, बट ये बट ये डिपेंड करता है कि अगर आप उस काम को करते हुए साथ में अपना लाइफस्टाइल अच्छे से चलाते हैं तो डेफिनेटली आप अपने अपने न्यूरॉन्स को एक्टिव रख पाएंगे, अपने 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 सबकॉन्शियस जो स्टेटस है आपका, स्टेट ऑफ माइंड है, उसको आप एक्टिव करके और इतना हेल्दी रख पाएंगे कि आप उसको काम को ठीक से कर सकते हैं। क्योंकि देखिए, 100 लोग अगर कहीं काम कर रहे हैं तो 100 में से 20 या 25 लोग ही होंगे जो थक जाते हैं या जो लोग रिजाइन करके जॉब ढूंढने लगते हैं। बाकी लोग तो करते हैं और फिर वो आगे ग्रोथ कर जाते हैं। तो ऐसा नहीं है, आप भी कर सकते हो, बट ये डिपेंड करता है कि जैसे कि अब आपकी rotational शिफ्ट है, आपको लगता है कि बार बार आपको बहुत सारा वर्कलोड है, जैसे कि आपका एक ब्रेन अब होता है ना, तो उसमें आपका लोड ज्यादा हो रहा है, आपको ऐसा फील हो रहा है कि मैं इतना ज्यादा काम नहीं कर पा रहा हूँ। तो देखिए, ये ये बात अपनी जगह कहीं ना कहीं ठीक है कि हमारे ब्रेन की अपनी एक पावर होती है, लेकिन ये भी बात अपनी जगह ठीक है कि इसी ब्रेन के साथ इस पूरे वर्ल्ड में कुछ ऐसे बड़े लोग, साइंटिस्ट निकले हैं जिनकी वजह से हमें आज बहुत सी चीजें मिली हुई हैं। तो अगर आप अपनी Mental Health का ध्यान रखते हैं, अगर आप सही समय पर सोते हैं, सही तरीके से अच्छा खाना पीना खाते हैं, मेडिटेशन ठीक से करते हैं, तो ये चीज़ें आप कवर कर सकते हैं। और अगर ये चीज़ करते हुए देर हो चुकी है, यानी कि अभी आपको ऐसा लगता है कि नहीं, अब मुझे ये एडवाइस दे तो रहे हैं, लेकिन अब मैं क्या करूं, मुझे तो Depression Anxiety हो गया, क्योंकि mental illness डेफिनेटली हो जाती है, उसमें Depression हो जाता है, OCD हो जाता है, Anxiety, पैनिक डिसऑर्डर्स हो जाते हैं, घबराहट होने लगती है।
तो उसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप वापस से पहले ऐसी लाइफ अपनी बना सकते हैं, क्योंकि NeuroMind TMS में केटामिन एंड TMS therapy को कंबाइन करके हम लोग देते हैं। उसके अलावा भी काफ़ी चीज़ें हम कराते हैं। तो काफ़ी पेशेंट्स को हमने जो ये वाली स्टोरी है जैसे मैंने आपको बताया, ये उन्हीं लोगों की स्टोरी है, तो इसलिए मैं आपको ये बता पा रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादातर पेशेंट मेरे पास जो Corporate Life के आते हैं उनकी यही सारी बेस लाइन स्टोरी 90% यही होती है। तो अगर आपकी ये Mental Health इफेक्ट हो चुकी है तो प्लीज़ नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करके अपना असेसमेंट कराइए और अगर ज़रूरत है तो डेफिनेटली इस ट्रीटमेंट को लीजिए, क्योंकि सिर्फ 10 से 15 दिनों के अंदर आपको काफ़ी अच्छा महसूस होने लगेगा और आप वापस से अपनी पुरानी लाइफ, जैसे आप पहले आप मेंटली फिट थे वैसे हो सकते हैं। And again you can join your office and your business जो भी आप करते थे, एंड अपनी लाइफ को अच्छा बनाइए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए जीवन में। Thank you.